Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आप सबों का आपके अपने YouTube channel shiksha with ayush में। आज के इस वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर 51 से प्रैक्टिस सेट नंबर 55 तक के सभी प्रश्नों को देखने वाले हैं। दोस्तों ये वीडियो सीरीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है सभी दोस्तों के लिए जो कि आपका ssc gd का प्रिपरेशन कर रहे हैं, आगे आपका up si का भी एग्जाम होने वाला है, या फिर रेलवे NTPC CB2 second है या फिर ग्रुप डी हो, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है जहाँ पे static gk पूछे जाते हैं, जहाँ पे वेटेज है static gk का, हर जगह आपको जो है सो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा प्रश्न इस वीडियो सीरीज से। तो आप लोग सभी लोग कंटिन्यू बने रहे इस वीडियो सीरीज में और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का पहला प्रैक्टिस सेट देखते हैं। पहला जो प्रैक्टिस सेट है आज का वो है हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 51। बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है कि हवा, पानी और जलवायु की क्रिया द्वारा चट्टान चट्टानों के टूटने की प्रक्रिया को डैश कहा जाता है। मतलब जो नेचुरल तरीके से पत्थर टूटते हैं, ठीक है, कि किस किस तत्वों के द्वारा बताया जा रहा है, जैसे हवा के द्वारा, पानी के द्वारा या जलवायु की क्रिया के द्वारा जो चट्टान टूटते हैं उस प्रक्रिया को क्या बोला जाता है, तो उसको बोला जाता है आपका अपक्षयन, ठीक है, अपक्षयन या अपक्षय। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट होगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है दूसरा प्रश्न है कि न्यूनतम समर्थ मूल्य डैश द्वारा घोषित किया जाता है, ठीक है, न्यूनतम समर्थन मूल्य डैश द्वारा मतलब किसके द्वारा घोषित किया जाता है, ये किसकी बात हो रही है, एमएसपी की। आप लोग जो अभी किसान आंदोलन के समय में एमएसपी वर्ड का बहुत जिक्र सुना होगा, वही चीज़ है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस, न्यूनतम समर्थन मूल्य किसके द्वारा घोषित किया जाता है, तो यह जो है सो आपका आर्थिक मामलों के मंत्रिमंडलीय समिति के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा, तो आर्थिक मामलों के मंत्रिमंडलीय समिति के द्वारा एमएसपी आपका घोषित किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है तीसरा प्रश्न कि निम्नलिखित में से किसने दलित वर्ग संघ की स्थापना की थी, ठीक है, दलित वर्ग संघ की अगर बात करेंगे तो इसके संस्थापक थे आपके डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ठीक है, कौन हो जाएंगे, डॉक्टर बी आर अंबेडकर। एक और आपकी हरिजन, ठीक है, हरिजन नाम से आपका भी एक संघ था या बोल सकते हैं पत्रिका भी चलाया गया था हरिजन नाम से। तो ये जो आपका हरिजन वाला शब्द था ये गांधी जी के द्वारा चलाया गया था, ठीक है, हरिजन जो संघ था यह किसके द्वारा, तो गांधी जी के द्वारा चलाया गया था। और दलित वर्ग संघ जो है यह आपका डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो प्रश्न में दिए गए क्वेश्चन के अनुसार राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। आगे चौथा प्रश्न है कि नमक का रासायनिक नाम क्या है, तो सभी को पता होगा नमक का रासायनिक नाम क्या हो जाएगा, सोडियम क्लोराइड, ठीक है, क्या हो जाएगा, सोडियम क्लोराइड। फॉर्मूला क्या हो जाएगा इसका, NaCl, ठीक है, NaCl। नेक्स्ट है पांचवा प्रश्न है कि पेंटिंग माई मदर किसने बनवाया था, पेंटिंग माई मदर किसने बनाया था, तो यह किसके द्वारा बनाया गया था, तो अविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा, Abanindranath Tagore, option number B.
आगे छठा प्रश्न कि घाघरा और सोन किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो देखिए घाघरा हो या सोन हो, दोनों जो नदियां हैं यह जो है सो आपकी गंगा की सहायक नदी है। ठीक है, किसकी सहायक नदी है? गंगा की सहायक नदी है। एक प्रश्न सोन से रिलेटेड पूछा जाता है कि दक्षिण से कौन सी ऐसी नदी है जो कि गंगा में आके मिलती है? ठीक है, दक्षिण से कौन सी ऐसी नदी है जो गंगा में आके मिलती है? तो वह नदी कौन सी हो जाएगी? तो वह नदी हो जाएगी आपकी सोन। ठीक है, कौन सी नदी हो जाएगी? सोन नदी हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, सातवां प्रश्न है कि मानव शरीर में प्रवेश करने वाले कीटाणुओं के खिलाफ रक्त का कौन सा घटक लड़ता है? ठीक है, मतलब मानव शरीर में जो कीटाणु प्रवेश करते हैं तो रक्त का कौन सा ऐसा पार्ट्स होता है जो कि उससे लड़ाई करता है या फिर उसको रोकता है? तो वो होता है आपका डब्ल्यू बी सी। ठीक है, क्या होता है? W B C, white blood cell, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं? सफ़ेद रक्त कोशिकाएं। आगे आठवां प्रश्न है कि भारत के केंद्रीय बजट और रेलवे बजट को किस वर्ष में विलय किया गया था? ठीक है, केंद्रीय बजट और रेल बजट को किस वर्ष में विलय किया गया था? तो इसे जो है सो आपका किस वर्ष 2016 में दोनों को एक कर दिया गया था। आगे है आपका नौवां प्रश्न है कि पुरातात्विक स्थल इनाम गांव कहाँ पे स्थित है? तो पुरातात्विक स्थल है इनाम गांव, ध्यान रखना क्या है, इनाम गांव कहाँ पे स्थित है? तो यह आपका स्थित है महाराष्ट्र में। ठीक है, कहाँ पे? महाराष्ट्र में। देखिए इस वीडियो सीरीज में जो आपको जितने भी प्रश्न देखने को मिलेंगे वॉल्यूम सेकंड में, सारे के सारे प्रश्न आपके TCS द्वारा विभिन्न एग्जामों में पूछे गए हैं। ये चीज़ आप लोग नहीं रखिएगा कि हाँ सिर्फ रेलवे के ही प्रश्न है, तो इसमें जो भी प्रश्न है TCS जो भी एग्जाम कंडक्ट करवाती है, जैसे रेलवे हो, ssc हो, दिल्ली पुलिस हो, तो जितने भी एग्जाम TCS ने कंडक्ट करवाए हैं अभी तक सारे प्रश्नों का ये संग्रह है। ठीक है, जितने भी static प्रश्न TCS के द्वारा पूछे गए हैं तो सभी प्रश्नों का संग्रह है और आने वाली परीक्षाएँ जो कि TCS कंडक्ट करवाएगी उन सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है बेनिफिशियल ये वीडियो हो, तो सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। आइए बढ़ते हैं आगे दसवें प्रश्न की तरफ। दसवां प्रश्न है कि पत्रिका केसरी की शुरुआत किसने की थी? तो देखिए पत्रिका जो केसरी है इसका शुरुआत किया गया था किसके द्वारा? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा शुरू किया गया था केसरी? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। आगे ग्यारहवां प्रश्न है कि मौमा दास किस खेल से संबंधित है? तो मौमा दास जो है यह आपके संबंधित है टेबल टेनिस के खेल से। ठीक है, किस खेल से संबंधित है? तो टेबल टेनिस के खेल से। आगे है बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। तो बारहवां प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? ठीक है, कौन सा विकल्प सही है? चार आपके पास ऑप्शन है, इनको पढ़ना है, बताना है कौन सा सही है। देखते हैं, पहला विकल्प है मुंशी उसे कहा जाता है जो अरबी पढ़ लिख पढ़ लिख और सीख सकता था। नहीं, ऐसा मुंशी के संदर्भ में कुछ तो है नहीं। मुंशी तो मूल रूप से जो क्लर्क इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं वही चीज़ आपको हिंदी में या फिर प्राचीन समय में मुंशी बोला जाता था। आगे है देखते हैं भित्ति चित्र हैंगिंग रॉक पेंटिंग है, ये भी गलत दिख रहा है।
सी ऑप्शन देखिए आप लोग, गुलफरोशन फूलों का त्यौहार है, ठीक है। गुलफरोशन जो है यह आपका फूलों का त्यौहार है और यह जो है सो इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। आगे है लद्दाख डैश के बीच स्थित है। तो लद्दाख जो है आपका किसके बीच में स्थित है? तो यह आपका स्थित है काराकोरम श्रृंखला और जास्कर श्रृंखला के बीच में, ठीक है। काराकोरम रेंज और जास्कर रेंज के बीच में आपका लद्दाख अवस्थित है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट है चौदहवां प्रश्न है कि सूफी संत के मकबरे को डैश कहा जाता है। तो जो सूफी संत थे उनके मकबरे को क्या कहा जाता है? तो उनके मकबरे को बोला जाता है दरगाह, ठीक है। क्या बोला जाता है? दरगाह। नेक्स्ट है पंद्रहवां प्रश्न है कि शरीर में किस हार्मोन की कमी के कारण घेंघा होता है, ठीक है। तो अगर हार्मोन पूछा जाए तो थायरॉक्सिन हार्मोन हो जाएगा, ठीक है। शरीर में थायरॉक्सिन हार्मोन की अगर कमी होगी तो घेंघा रोग, जो कि जिसको इंग्लिश में ग्वाइटर बोला जाता है, गले का जो बढ़ जाना या फिर गले में अगर बहुत आदमी को देखते हो कि गला फूला हुआ टाइप का होता है तो वो चीज़ होता है। और किस तत्व की कमी से होता है तो आयोडीन, ठीक है। शरीर में आयोडीन की कमी से आपका घेंघा रोग जो होता है होता है। और हार्मोन अगर पूछा जाए तो थायरॉक्सिन, यहाँ ध्यान रखना है। लोग जनरली यहाँ पे आयोडीन ऑप्शन में खोजने लगेंगे तो, लेकिन पूछा गया हार्मोन तो हार्मोन आपका थायरॉक्सिन। नेक्स्ट है सोलहवां प्रश्न है कि भारत की आर्थिक सर्वेक्षण किसके मार्गदर्शन में तैयार किया जाता है? तो भारत का जो आर्थिक सर्वेक्षण होता है यह तैयार किया जाता है मुख्य आर्थिक सलाहकार के मार्गदर्शन में, ठीक है। किसके निर्देशन में? तो मुख्य आर्थिक सलाहकार, ऑप्शन नंबर डी। सत्रहवां प्रश्न है कि शेर की पूंछ जैसे मकाक को, ठीक है, शेर की पूंछ जैसे मकाक को डैश भी कहा जाता है। तो शेर की पूंछ जैसे मकाक को क्या बोला जाता है? तो इसको बोला जाता है बियर्ड लंगूर, ठीक है। क्या बोलते हैं? Beard langur, option number B. Next है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जीवन की रक्षा और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की गारंटी देता है, ठीक है। तो जीवन की रक्षा जिसको प्राण और दैहिक स्वतंत्रता वाला है तो वह कौन सा हो जाएगा? तो अनुच्छेद इक्कीस, जीवन की रक्षा और दैहिक स्वतंत्रता या व्यक्तिगत स्वतंत्रता की गारंटी किस अनुच्छेद के तहत? तो अनुच्छेद सी, मौलिक अधिकार के, सॉरी, अनुच्छेद 21 ऑप्शन नंबर सी मौलिक अधिकार के अंतर्गत आते हैं। आगे उन्नीसवां प्रश्न है कि तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने भारतीय संविधान में कौन सा भाग जोड़ा? देखिए तिहत्तरवां जो संवैधानिक संशोधन था कब किया गया था? उन्नीस सौ तिरानवे में, और इसके तहत जो है सो आपका संविधान में जो जोड़ा गया था वो था आपका नौवां भाग, ठीक है। कौन सा? नौवां भाग जोड़ा गया था और जिसमें आपका किसका बात कहा गया है? तो पंचायतों का, ठीक है। पंचायत में आपका जो शासन है या फिर अस्थायी शासन बोल सकते हैं, उससे आपका रिलेटेड है। नेक्स्ट है बीसवां प्रश्न है कि संविधान की प्रारूप समिति की अध्यक्षता किसने की थी? तो संविधान सभा की जो प्रारूप समिति थी उसकी अध्यक्षता किया था डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। इसका अगर पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल हो जाता है, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर नहीं हो पा रहा है तो टेलीग्राम पे जाके shiksha with ayush टाइप कीजिएगा, आपको आपका अपना चैनल दिख जाएगा। ज्वाइन करके वहाँ से सारे वीडियो का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। देखते हैं दूसरा प्रैक्टिस सेट है प्रैक्टिस सेट नंबर 52। पहला प्रश्न है कि जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के प्रथम उपराज्यपाल। ठीक है, तो आप सभी को पता होगा कि आपका जो है सो जम्मू कश्मीर पहले एक स्टेट हुआ करता था, उसको डिवाइड करके यूनियन टेरिटरी बनाया गया, दो यूनियन टेरिटरी, एक जम्मू कश्मीर और दूसरा लद्दाख। तो जम्मू कश्मीर जब केंद्र शासित प्रदेश हो गया तो वहाँ पर अभी क्या हो गया, उपराज्यपाल कौन थे सबसे पहले? तो सबसे पहले जो उपराज्यपाल बनाया गया था वो थे आपके गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, कौन हो जाएंगे? गिरीश चंद्र मुर्मू। लेकिन वर्तमान की अगर बात करेंगे तो वर्तमान में जो है सो मनोज सिन्हा, जो कि अभी पीछे मोदी गवर्नमेंट में आपका रेल राज्य मंत्री थे, ठीक है, रेल राज्य मंत्री थे मनोज सिन्हा, तो उन्हीं को अभी क्या किया गया है, जम्मू कश्मीर का उपराज्यपाल बनाया गया है। लेकिन प्रश्न में पूछा गया प्रथम उपराज्यपाल, तो प्रथम उपराज्यपाल हो जाएंगे आपके Girish Chandra Murmu, option number A. और अगर लद्दाख के बारे में पूछे तो लद्दाख के उपराज्यपाल हो जाएंगे आपके राधा कृष्णन माथुर। नेक्स्ट है दूसरा प्रश्न है कि मनुष्यों में निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण बेरी बेरी रोग होता है? तो देखिए बेरी बेरी बी से स्टार्ट होता है और बेरी बेरी रोग जो है सो आपका विटामिन बी वन की कमी के कारण होता है। ठीक है, किसकी कमी के कारण? विटामिन बी वन। और विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? तो थाइमीन। ठीक है, विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? तो थाइमीन है। विटामिन डी के बारे में अगर देखेंगे तो विटामिन डी से जो है सो आपका कमी से अस्थियों का जो मुड़ जाना, रिकेट्स जिसको बोलते हैं, वह बीमारी होती है। विटामिन ए आंखों संबंधी बीमारी जो कि रतौंधी होती है या फिर आपका मायोपिया वगैरह है, तो वो सभी विटामिन ए की कमी से होता है। विटामिन सी की कमी से आपका स्कर्वी होता है। ठीक है, स्कर्वी रोग जो होता है विटामिन सी की कमी से होता है। नेक्स्ट है तीसरा प्रश्न है कि मशहूर लिंगराज मंदिर किस शहर में स्थित है? तो मशहूर लिंगराज मंदिर की बात हो रही तो यह मंदिर आपका अवस्थित है कहाँ पे? भुवनेश्वर में। ठीक है, भुवनेश्वर कहाँ पे है सभी को पता होगा, ओडिशा की कैपिटल। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन एक संक्रामक रोग है? संक्रामक रोग इनमें से निम्नलिखित में से कौन एक संक्रामक रोग नहीं है? ठीक है, संक्रामक रोग जो नहीं है उसके बारे में बताना है। तो पहला जो ऑप्शन आप सभी को दिख रहा होगा मधुमेह, तो मधुमेह जो है आपका क्या है, संक्रामक रोग नहीं है। बाकी के ऑप्शन जैसे यक्षमा जिसको टीबी बोलते हैं, ट्यूबरकुलोसिस, या फिर चेचक हो गया या हैजा हो गया, ये सभी क्या है, संक्रामक रोग हैं। आगे है पांचवा प्रश्न है कि मानव शरीर से नाइट्रोजनी अवशिष्ट को हटाने के लिए कौन सा अंग जिम्मेदार होता है? ठीक है, तो नाइट्रोजीनियस वेस्ट को हटाने के लिए कौन सा अंग जिम्मेदार होता है सभी को पता होगा, वो अंग है आपका गुर्दा। ठीक है, कौन सा? गुर्दा। तो मानव शरीर में जो गुर्दा होता है, इंग्लिश में जिसको किडनी बोलते हैं, उसका वर्क यही होता है कि बॉडी में जो भी आपका नाइट्रोजीनियस वेस्ट होता है या फिर जो भी टॉक्सिक मटेरियल होता है उसको फिल्टर करके यूरिन के थ्रू बाहर निकालने का काम होता है इसका। नेक्स्ट है छठा प्रश्न है, और एक और चीज़ देख लीजिए, पीछे के बुक में, सॉरी पीछे के वीडियो में था शायद प्रश्न कि गुर्दे के अध्ययन को क्या बोलते हैं, तो गुर्दे के अध्ययन को आपका नेफ्रोलॉजी बोलते हैं। और गुर्दे की काम करने की जो इकाई होती है उसको नेफ्रॉन बोला जाता है। ठीक है, क्या बोलते हैं उसको? नेफ्रॉन बोला जाता है। तो गुर्दे की कार्यात्मक इकाई को नेफ्रॉन बोलते हैं, गुर्दे के अध्ययन को आपका नेफ्रोलॉजी बोलते हैं।
आगे है छठा प्रश्न कि प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट आर के लक्ष्मण ने किस कंपनी के लिए गट्टू नामक कार्टून बनाया था? तो आर के लक्ष्मण ने गट्टू नामक कार्टून किस कंपनी के लिए बनाया था? तो वह कंपनी है आपका एशियन पेंट्स, ठीक है, किस कौन सा? तो Asian Paints, option number C. Next है सातवां प्रश्न है कि संवेग का एसआई मात्रक क्या है? तो मोमेंटम की बात हो रही है, संवेग की का एसआई मात्रक, तो संवेग का जो एसआई मात्रक है वो हो जाएगा आपको किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, क्या हो जाएगा? किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड, ऑप्शन नंबर बी। आठवां प्रश्न है कि भारत के उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय डैश पर बाध्यकारी है। तो भारत के उच्चतम न्यायालय द्वारा लिए गए जो लिए गए निर्णय होते हैं किस पे बाध्यकारी होते हैं? तो वह बाध्यकारी होते हैं भारत के सभी न्यायालयों में, ठीक है, भारत के सभी न्यायालयों में, ऑप्शन नंबर डी। आगे है आपका नौवां प्रश्न है कि इल्तुतमिश के शासनकाल के दौरान विशेष गुलामों को, ठीक है, इल्तुतमिश के शासनकाल के दौरान विशेष गुलामों को सैन्य सेवा के लिए खरीदा जाता है, जिन्हें डैश के नाम से जाना जाता था। तो उसे जो है सो किस नाम से जानते थे? तो उसको जो है सो आपका बंदगान के नाम से जाना जाता था, ठीक है, किसके नाम से? तो बंदगान के नाम से, ऑप्शन नंबर बी। आगे है दसवां प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में कौन सा परिवर्तन नहीं किया गया था? तो कौन सा परिवर्तन जो था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद नहीं किया गया था ब्रिटिश सरकार के द्वारा भारत में? तो देखते हैं दूसरा जो ऑप्शन आपको दिख रहा है कि ब्रिटिश सेना में भारतीय सैनिकों की जो संख्या बढ़ाई गई, ये आपका जो है सो नहीं किया गया था, ठीक है। बाकी कौन कौन सा था, जैसे भारत का सेक्रेटरी ऑफ स्टेट नियुक्त किया गया, उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी का अधिकार ब्रिटिश साम्राज्य के हाथ को सौंप दिया गया और भारत में गवर्नर जनरल को जो है सो भारत का वायसराय बना दिया गया। ये सभी जो है सो आपका अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार के द्वारा निर्णायक फैसला लिया गया था। लेकिन पूछा यह गया कि कौन सा फैसला नहीं हो पाया था, तो ब्रिटिश सेना में जो भारतीय सैनिक की संख्या बढ़ाई गई, ये चीज़ आपका गलत है, नहीं बढ़ाया गया था उस समय। ग्यारहवां प्रश्न है कि किस अनुच्छेद के तहत भारत में के प्रत्येक नागरिक को स्वास्थ्य का अधिकार दिया गया है? तो स्वास्थ्य का अधिकार जो है सो यह दिया गया है अनुच्छेद 21 के तहत, ठीक है। आगे है आपका निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमालयी अपवाह तंत्र का हिस्सा नहीं है? तो हिमालयी अपवाह तंत्र का हिस्सा कौन सी नदी नहीं है? तो जो पहला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा गोदावरी, ठीक है। हिमालयी अपवाह तंत्र कहने का मतलब यह है कि हिमालय के क्षेत्र से या उसके आसपास के क्षेत्र से निकलने वाली नदियाँ। तो गोदावरी के बारे में देखेंगे तो ये आपकी साउथ इंडिया की रिवर है, ठीक है, साउथ इंडिया की रिवर है, तो ये आपकी हिमालयी अपवाह तंत्र में नहीं आ सकती है। बाकी अगर सिंधु नदी की बात करें तो ये आपका मानसरोवर के पास से निकलती है, जो कि हिमालय का क्षेत्र है, ब्रह्मपुत्रा भी उसी आसपास से निकलती है। गंगा की बात करेंगे तो यह भी आपकी गंगोत्री जो कि हिमालय का ही हिस्सा है वहीं से निकलती है। तो ये सभी हिमालय अपवाह तंत्र की नदियां हैं। जैसे यमुना की बात करेंगे तो वह भी हिमालय अपवाह तंत्र की नदी हो जाएगी। सतलज है, जो भी नदी जो आपकी नॉर्थ इंडिया की बेसिकली है तो वो सभी एक तरीके से देखेंगे तो आपके हिमालयी अपवाह तंत्र के नदियाँ हैं।
आगे तेरहवें प्रश्न है कि मुक्केबाजी में निम्नलिखित में से कौन सा भारत विभाजन नहीं है? ठीक है, निम्नलिखित में से मुक्केबाजी में निम्नलिखित में से कौन सा भारत विभाजन नहीं है? तो वह कौन सा हो जाएगा? वो है आपका अंडरवेट। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? Underweight, option number A. Next है आपका चौदहवां प्रश्न है कि बेहद कम घनत्व वाली गैस को बहुत ही कम तापमान पर ठंडा करने पर बने पदार्थ की अवस्था को क्या बोला जाता है? तो उसे बोला जाता है क्या? बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। ठीक है, क्या बोलते हैं? बोस आइंस्टाइन संघनन। मूल रूप से अगर देखेंगे तो पदार्थ की तीन अवस्था होती है, आपका एक होता है सॉलिड, लिक्विड और गैस। लेकिन देखेंगे तो दो और अवस्थाएँ होती हैं जो कि आपका यहाँ दिख रहा होगा, एक प्लाज्मा और एक बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। तो पांच ऐसे हैं और मुख्य रूप से तीन हम लोग पढ़ते हैं, पढ़ते तो पांचों हैं लेकिन जनरली लोग जो है सो तीन चीज़ों को ही, जैसे सॉलिड, लिक्विड, गैस काफ़ी आसानी से समझ जाते हैं और मुख्य रूप से बेसिक स्टडी में इसी तीनों को पढ़ा जाता है। आगे है आपका पंद्रहवां प्रश्न है कि धार्मिक ग्रंथ त्रिपिटक किस धर्म से संबंधित है? तो देखिए त्रिपिटक की बात करेंगे तो बौद्धों का काफ़ी पवित्र ग्रंथ है। ठीक है, त्रिपिटक जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है और इसमें देखेंगे तो बुद्ध के उपदेशों का एक संग्रह है। ठीक है, त्रिपिटक जो ग्रंथ है यह क्या है? महात्मा बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है और पाली भाषा में लिखा गया है। ठीक है, किस भाषा में? पाली भाषा में रचित यह आपका ग्रंथ है। आगे है आपका सोलहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से स्तंभ शैलकृतियों स्तंभों को दर्शाते हैं? तो शैलकृतीय स्तंभों को दर्शाते हैं, कौन से स्तंभ हो जाएंगे? तो वह हैं आपके मौर्य स्तंभ। ठीक है, कौन से? मौर्य स्तंभ, ऑप्शन नंबर सी। सत्रहवां प्रश्न है कि भारत में सबसे बड़ा अपीलीय न्यायालय कौन सा है? ठीक है, भारत में जो सबसे बड़ा अपीलीय न्यायालय है वह कौन सा हो जाएगा? सभी को पता होगा, उच्चतम न्यायालय। ठीक है, कौन सा? उच्चतम न्यायालय, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है अठारहवां प्रश्न है कि किस शिक्षा आयोग ने यह तर्क दिया था कि यूरोपीय शिक्षा से भारत में नैतिक चरित्र का उत्थान होगा? ठीक है, तो किस शिक्षा शास्त्री के द्वारा यह तर्क दिया गया कि यूरोपीय शिक्षा से भारत में नैतिक चरित्र का उत्थान होगा? तो यह दिया गया था आपका किस समिति के द्वारा? तो यह दिया गया था वुड्स की नीति पत्र। ठीक है, जिसको वुड्स डिस्पैच के नाम से भी जानते हैं, ऑप्शन नंबर सी। आगे उन्नीसवां प्रश्न है कि भारत की भौतिक विशिष्टताओं के संदर्भ में क्याल क्या होता है? ठीक है, क्याल क्या होता है? तो क्याल जो होता है यह आपका अपवाही सॉरी अप्रवाही जल है। ठीक है, क्या होता है? अप्रवाही जल को बोला जाता है। नेक्स्ट है बीसवां प्रश्न है कि ओलंपिक रिंग में निम्नलिखित में से कौन सा रंग नहीं होता है? तो देखिए ओलंपिक में अगर देखेंगे तो कुल आपका जो रिंग की बात हो रही है, कुल इस तरीके से जो है सो आपका कुल पांच रिंग होता है। ठीक है, कुल इस तरीके से आपका ओलंपिक में पांच रिंग होता है जो कि आपके विभिन्न विभिन्न कलरों से होते हैं। ठीक है, जिसमें कौन कौन से कलर होते हैं? तो ब्लू होते हैं, येलो होते हैं, ब्लैक होते हैं, ग्रीन है और रेड है। ठीक है, फिर से ब्लू, येलो, ब्लैक, ग्रीन और रेड। तो आपका जो गुलाबी दिख रहा है यह ओलंपिक रिंग में किसी भी रिंग का कलर नहीं है। और ये जो पांच रिंग होते हैं ये पांच महादेशों को दिखाते हैं। ठीक है, ये जो पांच रिंग है ओलंपिक के, इसका मतलब यही होता है पांच महादेश को वह सूचित करते हैं। नेक्स्ट है आपका पहला प्रश्न है प्रैक्टिस सेट नंबर 53 का कि माउंट मकालू पर सफलतापूर्वक चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो देखिए माउंट मकालू पर सफलतापूर्वक चढ़ने वाली जो पहली भारतीय महिला हो जाएगी वह थी आपकी प्रियंका मोहिते। ठीक है, क्या नाम है उनका? प्रियंका मोहिते। और माउंट मकालू की बात करेंगे तो वर्ल्ड की पाँचवीं सबसे ऊंची चोटी है। ठीक है, माउंट मकालू वर्ल्ड की पाँचवीं सबसे ऊंची चोटी है और इस पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला जो थी वह थी आपकी प्रियंका मोहिते। दूसरा प्रश्न है कि मानव श्वसन तंत्र का कौन सा हिस्सा गैसों के आदान प्रदान के लिए स्थान प्रदान करता है? तो वह कौन सा हिस्सा हो जाएगा? वह है आपका कूपिका। ठीक है, कौन सा? कूपिका, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है तीसरा प्रश्न है कि न्यूनतम समर्थ न्यूनतम सम, न्यूनतम समर्थन मूल्य की मूल्य निर्धारण नीति किस दृष्टिकोण का अनुसरण करती है? तो यह किस दृष्टिकोण का अनुसरण करती है? तो अधिक लागत दृष्टिकोण, ऑप्शन नंबर ए। आगे है आपका चौथा प्रश्न कि भारत के किस भाग में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन नहीं पाए जाते हैं? तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन जहाँ नहीं पाए जाते वो बताना है। तो देखते हैं पहला जो आपका ऑप्शन है पूर्वी घाट, ये ही आपका राइट आंसर है। तो पूर्वी घाट पे अगर देखेंगे तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन नहीं पाए जाते हैं। पूर्वी घाट की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे जो है सो आपकी दलदली, ठीक है, दलदली वन या फिर जिसको मैंग्रोव वन भी बोलते हैं, जो कि आपका सुंदर वन वाला क्षेत्र है, वो पूर्वी घाट पे मुख्य रूप से पाए जाते हैं। बाकी के ऑप्शंस को अगर देखेंगे जैसे अंडमान निकोबार हो या फिर उत्तर पूर्वी का क्षेत्र हो या फिर पश्चिमी घाट, तो इन सभी जगहों पर आपको उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन देखने को मिलेंगे। लेकिन पूर्वी घाट में क्या है कि बहुत सारी नदियाँ बंगाल की खाड़ी में गिरती है, जिस वजह से वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भूमि अपरदन के कारण वहाँ पे एक किनारे पे दलदल टाइप का क्षेत्र बना हुआ है, जिसको आम भाषा में लोग मैंग्रोव वन भी बोलते हैं। ठीक है, और इसे दलदली वन भी बोला जाता है, या फिर जो डेल्टाई क्षेत्र होते हैं वो यही डेल्टाई क्षेत्र की बात हो रही है इसमें। और इसमें मुख्य रूप से एक वृक्ष पाए जाते हैं जिसको सुंदरी बोला जाता है, और उसी के नाम पे जो है सो आपका सुंदर वन रखा भी गया है, जो कि मुख्य रूप से वेस्ट बंगाल में है, जो कि और भी पूर्वी घाट में आगे ओडिशा हो या फिर आपका विशाखापट्टनम आंध्रा वाला क्षेत्र है, वहाँ तक फैला हुआ है ये चीज़। आगे पांचवा प्रश्न है कि ब्रिटिश भारत के किस प्रांत में राजस्व एकत्रित करने की रैयतवारी प्रणाली लागू की गई थी? तो ब्रिटिश भारत के किस प्रांत में राजस्व एकत्रित कर, हाँ, तो इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, दक्षिण भारत में जो है सो आपकी रैयतवारी प्रणाली लागू की गई थी। आगे है आपका छठा प्रश्न है कि भारतीय संविधान के निर्माताओं ने स्वतंत्रता, समता और बंधुता के सिद्धांत को किस संविधान से लिया है? ठीक है, तो स्वतंत्रता, समता और बंधुता का जो सिद्धांत है यह आपका लिया गया है फ्रांसीसी संविधान से। ठीक है, किस संविधान से? फ्रांसीसी संविधान से, ऑप्शन नंबर ए। आगे है सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का अपरूप नहीं है? तो कार्बन का जो अपरूप नहीं है वह बताना है। तो ग्राफाइट तो है, मीथेन, देखिए मीथेन जो है यह आपका कार्बन का अपरूप नहीं है, ऑप्शन नंबर बी राइट है। बाकी हीरा भी आपका कार्बन का अपरूप है, या सी सिक्सटी बर्कमिनिस्टर फ्लोरीन भी आपका कार्बन का ही अपरूप है।
आगे आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन टेनिस में ग्रैंड स्लैम नहीं है? तो देखते हैं, ऑस्ट्रेलियन ओपन आपका ग्रैंड स्लैम होता है, विंबलडन है, रोनाल्ड गैरोस की बात करेंगे तो यह आपका ग्रैंड स्लैम नहीं है, बाकी फ्रेंच ओपन भी है। तो ग्रैंड स्लैम मुख्य रूप से चार हैं, जिसमें आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन है, विंबलडन है, फ्रेंच ओपन है और यूएस ओपन है। तो ये चारों आपके ग्रैंड स्लैम बोले जाते हैं। बाकी ये जो रोनाल्ड गैरोस है ये राइट आंसर है। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन पूंजीगत वस्तु नहीं है? तो पूंजीगत वस्तु जो नहीं है वह बताना है। तो देखते हैं, भोजन और वस्त्र जो है यह आपका पूंजीगत वस्तु नहीं है। आगे दसवां प्रश्न है कि उत्पादक क्षमता बढ़ाने के लिए किस प्रकार के व्यय के व्यय के उदाहरण हैं? तो उत्पादक क्षमता बढ़ाने वाले व्यय किस प्रकार के उदाहरण में आते हैं? तो यह जो है सो आपके निवेश व्यय के उदाहरण में आते हैं। आगे है ग्यारहवां प्रश्न है कि किस जीव के कारण कालाजार होता है? तो देखिए कालाजार जो रोग होता है यह आपका लेशमेनिया के कारण, ठीक है, किसके कारण? तो लीशमैनिया के कारण जो है सो यह रोग होता है। बारहवां प्रश्न है कि हड़प नीति, जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, डॉक्ट्रिन्स ऑफ लैप्स, किसके द्वारा दिया गया था? तो राज्य हड़प नीति का जो सिद्धांत था यह लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में लाया गया था, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में लाया गया था राज्य हड़प नीति। आगे है तेरहवां प्रश्न है कि प्रोटीन के पाचन के लिए जिम्मेदार अग्नाशयी रस में कौन सा एंजाइम मौजूद होता है? तो अग्नाशयी रस में कौन सा एंजाइम मौजूद होता है? तो उसको बोला जाता है ट्रिप्सिन, ठीक है, क्या बोलते हैं? ट्रिप्सिन, ऑप्शन नंबर ए। आगे है चौदहवां प्रश्न है कि कोशिका गुच्छ, ठीक है, कोशिका गुच्छ और वोमेन कैप्सूल शरीर के किस अंग के भाग हैं? ठीक है, तो कोशिका गुच्छ और वोमेन कैप्सूल जो है यह आपके किसके भाग हैं? तो यह गुर्दा के भाग होते हैं, ठीक है, किसके भाग होते हैं? गुर्दा के भाग होते हैं, ऑप्शन नंबर बी। पंद्रहवां प्रश्न है कि डैश का अध्ययन एवं मूल्यांकन करने के लिए विजय केलकर समिति का गठन किया गया था। तो किसका मूल्यांकन करने के लिए? तो सार्वजनिक और निजी भागीदारी मॉडल का, ठीक है, किसका? सार्वजनिक और निजी भागीदारी मॉडल का मूल्यांकन करने के लिए। आगे है सोलहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किस राज्य में द्विसदनीय विधानमंडल है? तो द्विसदनीय विधानमंडल की बात करेंगे तो यह आपका दिए गए ऑप्शन में से बिहार में, ठीक है, बिहार में जो है सो आपका द्विसदनीय विधानमंडल है, उत्तर प्रदेश में भी आपका द्विसदनीय विधानमंडल है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। आगे है सत्रहवां प्रश्न है कि दिल्ली की मोती मस्जिद किस मुगल शासक ने बनवाया था? तो दिल्ली में जो मोती मस्जिद है यह आपका औरंगजेब के शासनकाल में बनाया गया था, ठीक है, किसके शासनकाल में? तो औरंगजेब के शासनकाल में। अठारहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही रूप से मेल खाता है? तो सही रूप से जो मेल खाता है, जैसे कथक की बात करेंगे तो कथक केरल से संबंधित नृत्य नहीं है या आपका उत्तर प्रदेश से संबंधित है। कुचिपुड़ी की बात करेंगे तो ओडिशा से नहीं, आंध्र प्रदेश से संबंधित है। भरतनाट्यम जो कि तीसरा ऑप्शन है, सभी को पता भी होगा, यह आपका राइट आंसर है, तमिलनाडु से संबंधित। और कथकली जो है सो केरल से संबंधित।
आगे उन्नीसवां प्रश्न, सत्रह सौ निन्यानवे के श्रीरंगपट्टनम की लड़ाई में अंग्रेजों ने किसे हराया था? तो देखिए सत्रह सौ निन्यानवे में जो श्रीरंगपट्टनम में लड़ाई हुई थी यह आपका चौथा आंग्ला मैसूर युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, चौथा और अंतिम आंग्ला मैसूर युद्ध के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी। ठीक है, टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी। और कुल मिला के देखेंगे तो चार आपके आंग्ला मैसूर युद्ध हुए थे और सत्रह सौ निन्यानवे वाला लास्ट था जिसमें टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी। और वहाँ पे भी आपका देखा जाए तो मैसूर साम्राज्य पे आपका ब्रिटिश शासन का आधिपत्य हो गया था। आगे है बीसवां प्रश्न है कि त्वचा निम्नलिखित में से किस प्रकार की झिल्ली है? तो त्वचा किस प्रकार की झिल्ली है? तो यह आपका क्यूटेनेसियस झिल्ली, ठीक है, कौन सी? क्यूटेनेसियस झिल्ली, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है practice set number fifty four. Practice set number fifty four, पहला क्वेश्चन है कि हौज ई सुल्तानी एक डैश है। तो हौज ई सुल्तानी क्या है? एक बड़ा जलाशय है। ठीक है, हौज ई सुल्तानी क्या है? एक बड़ा जलाशय, ऑप्शन नंबर बी। आगे है दूसरा प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र के अस्थायी सदस्य देशों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो ये कितने वर्ष का होता है? दस वर्ष का होता है। नेक्स्ट है आपका तीसरा प्रश्न है कि सतहत्तरवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम के अनुसार पंचायत का कार्यकाल कितना होता है? अभी ऊपर में भी आया था तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन, तो इसके अनुसार पंचायतों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो यह आपका होता है पाँच वर्षों का। ठीक है, पंचायतों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? पाँच वर्षों का। नेक्स्ट है चौथा प्रश्न है कि पृथ्वी सतह की सबसे ऊपरी परत को क्या कहा जाता है? तो देखिए पृथ्वी सतह की जो सबसे ऊपरी परत होती है उसको आपका क्रस्ट बोला जाता है। ठीक है, सबसे ऊपर में जो होता है उसको क्रस्ट बोलते हैं, बीच वाले को मेंटल बोलते हैं और सबसे नीचे में जो होता है उसको कोर बोला जाता है। ठीक है, क्या बोलते हैं? कोर बोलते हैं। आगे है आपका पांचवा प्रश्न है कि नदी डेल्टा बनाना किस प्रक्रिया का परिणाम है? ठीक है, तो नदी डेल्टा बनाना किस प्रक्रिया का परिणाम है? तो यह आपका निक्षेपण का। ठीक है, किस प्रकार की प्रक्रिया का उदाहरण है? तो निक्षेपण का। नेक्स्ट है छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी ठंडी महासागरीय जलधारा है? तो देखिए लैब्राडोर जो जलधारा है यह आपकी ठंडी महासागरीय जलधारा है, ऑप्शन नंबर सी। आगे है सातवां प्रश्न है कि ललित कला अकादमी किस क्षेत्र का एक शीर्षस्थ शीर्षस्थ संस्कृत सरकारी संस्थान है? तो ललित कला अकादमी जो है यह आपका दृश्य कला का, ठीक है, किसका? विजुअल आर्ट्स का एक देखेंगे तो शीर्षस्थ सांस्कृतिक सरकारी संस्थान है। आगे है आठवां प्रश्न है कि कलीप क्लिमपोंग हिल स्टेशन कहाँ पे स्थित है? तो क्लिमपोंग हिल स्टेशन जो है यह आपका स्थित है पश्चिम बंगाल में। ठीक है, सिक्किम में कंफ्यूज नहीं हो जाए, दार्जिलिंग दार्जिलिंग वाला जो क्षेत्र है वहीं पे आपका यह हिल स्टेशन है। नेक्स्ट है आपका नौवां प्रश्न है कि चौहत्तरवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में भारतीय संविधान में कौन सा भाग जोड़ा गया था? तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में भारतीय संविधान में कौन सा भाग जोड़ा गया था? तो वह भाग था आपका नौ का ए, ठीक है, कौन सा? नौ का ए, ऑप्शन नंबर ए। आगे है पुस्तक फाइट फाइव सॉरी पुस्तक फाइव पॉइंट सम वन, ठीक है, बुक का क्या नाम था? तो फाइव पॉइंट सम वन किसके द्वारा लिखा गया था? तो यह बुक आपका चेतन भगत के द्वारा लिखा गया है। ग्यारहवां प्रश्न, स्टेनलेस स्टील के निर्माण में निम्नलिखित में से किसका उपयोग नहीं किया जाता है? तो स्टेनलेस स्टील के निर्माण में जो है सो आपका उपयोग किसका किया जाता है? तो कार्बन का, निकल का और क्रोमियम का, लेकिन सल्फर का आपका उपयोग नहीं किया जाता है। ठीक है, किसका उपयोग नहीं किया जा सकता है? तो सल्फर का उपयोग नहीं किया जाता है। स्टेनलेस स्टील में मुख्य रूप से कार्बन, निकल और क्रोमियम का यूज होता है। आगे है बारहवां प्रश्न है कि टाइफाइड और टीबी किस प्रकार के रोग हैं? तो टाइफाइड हो या टीबी हो आपके किस प्रकार के रोग होते हैं? तो ये आपके जीवाणु जनित रोग होते हैं। ठीक है, किस प्रकार के? बैक्टीरियल इन्फेक्शन रोग हैं। आगे है आपका तीसरा प्रश्न है, तेरहवां है कि कौन सा कोशिकांग किसी भी बाहरी पदार्थ तथा खराब कोशिकांग को पचाकर कोशिकाओं से साफ रखने में मदद करता है? तो वो हो जाएगा आपका लाइसोसोम। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? लाइसोसोम। नेक्स्ट है चौदहवां प्रश्न कि मानव शरीर की गतिविधि और हाथ आंख समन्वय के लिए कौन सा अंग जिम्मेदार है? तो वह कौन सा अंग हो जाएगा? वह अंग है आपका मस्तिष्क। ठीक है, कौन सा? मस्तिष्क, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है पंद्रहवां प्रश्न कि गुंडई, ठीक है, गुंडई राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे स्थित है? तो गुंडई राष्ट्रीय उद्यान जो है यह आपका अवस्थित है तमिलनाडु में। ठीक है, कहाँ पे? तमिलनाडु में अवस्थित है। आगे है सोलहवां प्रश्न है कि नील नदी निम्नलिखित में से किस देश में बहने वाली नदी नहीं है? ठीक है, तो नील नदी मुख्य रूप से अफ्रीकी नदी है और विश्व की सबसे बड़ी नदी में से एक है। ठीक है, विश्व की सबसे बड़ी नदी ही है। ठीक है, एक तो खैर अमेजन भी हो जाएगा उसमें, लेकिन विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी हो जाएगी? नील नदी है, और वह आपकी अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में है। ठीक है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में और अफ्रीका के ही कुछ देश में बहती है, तो जो कि ऑप्शंस में आपको बताना है किसमें नहीं बहती है। देख लेते हैं, केन्या में आपका बहता है, मिस्र में भी है, तंजानिया में भी है, लेकिन जो अल्जीरिया है, अल्जीरिया में जो है आपकी नाइल रिवर नहीं बहती है। नेक्स्ट है आपका सत्रहवां प्रश्न है कि कार्यस्थल की चोट और रीढ़ पर अग्रिम शोध के लिए किस भारतीय मूल के वैज्ञानिक को कनाडा का सर्वश्रेष्ठ नागरिक पुरस्कार द ऑर्डर ऑफ कनाडा से सम्मानित किया गया था? तो किसे सम्मानित किया गया? श्रवण कुमार को। ठीक है, किसको? श्रवण कुमार को, ऑप्शन नंबर ए। आगे अठारहवां प्रश्न की मुद्रास्फीति को नियंत्रण करने के लिए आरबीआई द्वारा निम्नलिखित में से किस मौद्रिक नीति उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो किसका उपयोग किया जाता है? तो रेपो रेट का। ठीक है, इसका रेपो दर का। आगे है उन्नीसवां प्रश्न कि नटाल इंडिया कांग्रेस की स्थापना किस भारतीय ने की थी? तो नटाल इंडिया कांग्रेस काफ़ी फेमस भी रहा था उस वक्त पे, तो महात्मा गांधी जी के द्वारा इसका स्थापना किया गया था। कहाँ पे? तो साउथ अफ्रीका में। कब? तो 1894 में, अठारह सौ चौरानवे में नटाल इंडिया कांग्रेस की स्थापना महात्मा गांधी के द्वारा कहाँ पे? दक्षिण अफ्रीका में किया गया था। नेक्स्ट है बीसवां प्रश्न है कि सरकार के कार्यकाल के दौरान उत्पन्न होने वाली रिक्त को भरने के लिए किस राजनीतिक संसदीय विधानसभा क्षेत्र में होने वाले चुनाव को क्या कहा जाता है? तो उसको उपचुनाव बोला जाता है, सभी को पता भी होगा। ठीक है, माने कि किसी भी अव्यवस्था के कारण कोई भी आपका लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र हो या विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र हो या कोई भी निर्वाचन क्षेत्र हो जो कि रिक्त हो जाता है, तो उसमें जो फिर से आपका चुनाव होता है उसे उपचुनाव का नाम दिया जाता है। नेक्स्ट है आपका इस वीडियो का last practice set, practice set number 55। पहला प्रश्न है, थोड़ा सा आपको ब्लर दिख रहा होगा बिकॉज इसके पीछे रीज़न ये है कि मैं जो फ़ोन से वीडियो शूट करता हूँ उसी से ही आपका स्कैन भी करता हूँ, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है, प्रिंटर से स्कैन नहीं कर पाता हूँ, प्रिंटर है नहीं मेरे पास अवेलेबल, ये चीज़ है, तो थोड़ा सा आप लोग इसको मैनेज कीजिएगा। मैं इसको जो है सो एक से दो बार रिपीट कर देता हूँ प्रश्न को। पहला है कि यदि आरबीआई रेपो दर बढ़ता है तो भारतीय अर्थव्यवस्था पर इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है। तो अगर आरबीआई का रेपो रेट जो होता है वो अगर बढ़ जाता है तो भारतीय अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ेगा, महंगाई घटेगी। ठीक है, क्या हो जाएगा, महंगाई घट जाएगी, ऑप्शन नंबर ए। आगे है दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नेता को बंदी बनाकर प्रसिद्ध यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल रोबेन आइलैंड में रखा गया था? तो किसे आपका जो है सो बंदी बनाया गया था, तो नेल्सन मंडेला को। ठीक है, किसको, नेल्सन मंडेला को, ऑप्शन नंबर डी। आगे है तीसरा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य त्यौहार युग्म सही नहीं। ठीक है, राज्यों में मनाए जाने वाले त्यौहार का जो युग्म है सही नहीं है। तो पहला जो आपको ऑप्शन दिख रहा है गुड़ी पड़वा। ठीक है, गुड़ी पड़वा आपका महाराष्ट्र में मनाया जाता है, सही है। बैसाखी की बात करेंगे तो यह आपका उत्तर प्रदेश में नहीं, मुख्य रूप से कहाँ पे, पंजाब में मनाया जाने वाला त्यौहार है। छठ पूजा बिहार यूपी में मनाया जाता है। दुर्गा पूजा की बात करेंगे तो पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी वाला है। चौथा प्रश्न है कि भारतीय मौद्रिक नीति समिति में कितने सदस्य हैं? तो भारतीय मौद्रिक नीति की जो समिति है उसमें अगर कुल सदस्यों की संख्या की बात करेंगे तो वो हो जाएंगे आपके छह। पांचवा प्रश्न है कि भारत की पुरानी मुद्रा प्रणाली में एक आना एक रुपया का कौन सा हिस्सा होता है? तो एक आना जो होता है वह एक रुपये का सोलहवां हिस्सा होता है। ठीक है, एक आना जो होता है वह एक रुपये का सोलहवां हिस्सा माना जाता है, माना क्या जाता है, पहले होता था। ठीक है, पुरानी मुद्रा प्रणाली में एक आना क्या होता था, एक रुपये का सोलहवां भाग होता था। जैसे आपको पच्चीस पैसा, आप लोग को जो पुराने लोग होंगे वो लोग देखेंगे पच्चीस पैसा। ठीक है, तो पच्चीस पैसा को जनरली हमारे खास करके बिहार में पता नहीं अगल अलग क्या बोला जाता था, लेकिन हम लोग के यहाँ पे जो है उसको चार आना बोलते थे। ठीक है, फिर उसी तरीके से पचास पैसा होता था तो उसको आठ आना बोलते थे। तो पचास पैसा इधर आठ आना और पचास पैसा और ऐड करेंगे तो वो आपका सोलह आना हो जाता था। तो पुरानी मुद्रा प्रणाली में एक आना क्या होता था, तो रुपए के सोलहवां हिस्सा होता था। आगे आपका छठा प्रश्न है कि भौतिक में हम्बल नियतांक, ठीक है, भौतिक भौतिकी में हम्बल नियतांक क्या है? तो भौतिकी में हम्बल नियतांक क्या है, माप की इकाई जो ब्रह्मांड के विस्तार की व्याख्या करती है, ऑप्शन नंबर सी। आगे है सातवां प्रश्न है, भारतीय मुक्केबाज मैरी कॉम किस उत्तर पूर्वी राज्य से है? तो मैरी कॉम की बात करेंगे तो यह आपकी मणिपुर राज्य से संबंधित है, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, और इन्हें सुपर मॉम के नाम से भी जाना जाता है। आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य में उदयवारा शहर में ईरान शाह आताश बेहराम स्थित है? तो यह कहाँ पे स्थित है? यह अवस्थित है गुजरात में, ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट है नौवां प्रश्न, अठारहवीं सदी के स्वतंत्रता सेनानी वीर पंड्या कोट्टावन किस वर्तमान राज्य से थे? तो स्वतंत्रता सेनानी अठारहवीं शताब्दी में क्या नाम था? वीर पांड्या कोट्टाबम। यह किस वर्तमान में कहाँ कौन से राज्य से बिलोंग करते थे? तो यह आपके बिलोंग करते थे तमिलनाडु से। दसवां प्रश्न है कि भारत में नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत में नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की जो नियुक्ति है यह आपका किसके द्वारा किया जाता है? तो सभी को पता होगा, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। ग्यारहवां प्रश्न है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा एक राष्ट्रीयकृत बैंक है? तो राष्ट्रीयकृत जो बैंक है वह बताना है। तो बी नंबर ऑप्शन सभी को दिख रहा होगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। बाकी एक्सिस हो, आईसीआईसी हो, येस बैंक हो, ये सभी क्या है प्राइवेट सेक्टर की बैंक है। बारहवां प्रश्न है, पृथ्वी की सतह पर पहाड़ का निर्माण किस प्रकार के बल का परिणाम है? ठीक है, पृथ्वी की सतह पर जो पहाड़ का निर्माण है किस प्रकार के बल का उदाहरण है? तो ये जो है सो आपके अंतर अंतर्जात बल, ठीक है, किस प्रकार के बल? तो अंतर्जात बल के उदाहरण है। तेरहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक स्थान सही युग्म सही है? ठीक है, तो जो सही है वह आपको बताना है। तो गोलकुंडा का जो किला है यह कहाँ पे है? हैदराबाद में, यह आपका सही है। बाकी देखिए जैसे ताजमहल है तो यह आपका कहाँ पे? मेरठ में नहीं है, सभी को पता है। लाल किला भी आप सभी को पता होगा कहाँ पे, लाल किला दिल्ली में भी है, आगरा में भी है। चौदहवां प्रश्न है कि मानव के कान का कौन सा हिस्सा अपने आसपास से ध्वनि एकत्र करता है? तो मानव के कान का कौन सा हिस्सा है? तो वह हिस्सा हो जाएगा आपका पिन्न, ठीक है, कौन सा हो जाएगा? पिन्न, ऑप्शन नंबर ए। पंद्रहवां प्रश्न, अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिखी है? तो काफ़ी आसान प्रश्न है। अर्थशास्त्र जो पुस्तक है वह चाणक्य या फिर जिनको कौटिल्य या फिर विष्णुगुप्त भी बोला जाता था, तो उन्हीं के द्वारा लिखी गई है। आगे आपका सोलहवां प्रश्न है कि किस कोशिकांग को सेल का पावर हाउस कहा जाता है? ठीक है, तो power house of the cell किसको बोलते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया को। Mitochondria is the power house of the cell, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। माइटोकॉन्ड्रिया क्या बोला जाता है? पावर हाउस बोला जाता है सेल का। और लाइसोसोम्स को क्या बोला जाता है? आत्महत्या की थैली बोलते हैं। नेक्स्ट है सत्रहवां प्रश्न है कि मृत्यु त्यागपत्र महाभियोग द्वारा हटाए हटाने योग्य या अन्य कारणों के पद से रिक्त होने पर राष्ट्रपति का पद कौन ग्रहण करता है? तो राष्ट्रपति का जो पद है राज्यसभा के सभापति, ठीक है, किसके द्वारा? राज्यसभा के सभापति के द्वारा। क्यों? क्योंकि राज्यसभा के जो सभापति होते हैं वह भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं। तो किसी भी जो है सो विषमताओं की स्थिति में क्या होता है, जो राज्यसभा के सभापति होंगे जिन्हें भारत का उपराष्ट्रपति होने का भी गौरव प्राप्त होता है, तो वो जो है सो राष्ट्रपति के जगह पे वर्क करेंगे। अगर दोनों किसी भी विशेष परिस्थिति में अगर अनअवेलेबल हैं, जैसे राष्ट्रपति भी नहीं है, उपराष्ट्रपति भी नहीं है, तो जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं, भारत के मुख्य न्यायाधीश, वह भारत के राष्ट्रपति के तौर पे काम कर सकते हैं।
अठारहवां प्रश्न है कि जालियांवाला बाग नरसंहार के बाद किसने अपनी नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी? ठीक है, तो नाइटहुड की जो उपाधि थी यह किसने? रविंद्रनाथ टैगोर ने वापस कर दिया था। और महात्मा गांधी जी ने भी आपका केसरी हिंद की उपाधि को वापस किया था जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। उन्नीसवां प्रश्न है कि महाद्वीपीय द्रव्यमान का मुख्य खनिज घटक क्या है? तो महाद्वीपीय द्रव्यमान का जो मुख्य खनिज घटक है वह आपका सिलिका और एल्युमिनियम। ठीक है, सिलिका और एल्युमिनियम। आगे है बीसवां प्रश्न कि रण उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो रण उत्सव या रन ऑफ कच्छ उत्सव भी बोलते हैं, तो यह आपका गुजरात में। ठीक है, किस राज्य में? गुजरात में मनाते हैं, ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों इस तरह से आज का वीडियो कंप्लीट होता है। आशा करते हैं सभी दोस्तों को काफ़ी पसंद आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा सभी को तो लाइक कीजिएगा। अगर चैनल से नहीं जुड़े हैं, नए हैं चैनल पे, तो ज़रूर जुड़ जाइएगा। मिलते हैं कल के वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सबों का।